हर हर महादेव नर्वदेहार जिया मित्रो मैं तुम्हारा अपना दोस्त गिरधारी और मा इश्निया नर्वदेश और स्यूलिंग आट में आप सभी स्यूलिंग भक्तों का साथियों का स्वागत करता हूं मित्रो देख लिजे कि आज मैं आप लोगों को एक नो इंच के स्यूलिंग नर्वदेश और स्यूलिंग के दर्शन करवा रहा हूं जो कि भोती आलोकिक और आद्भू स्यूलिंग है जिया मित्रो शिवलिंग की सुन्दरता देख लिजे कि किस प्रकार से इनकी उपर शिवलिंग के अंदर शिवलिंग की अकरतियां उब्री वी है जिया मित्रो देख लिजे कि कितने प्रकार से शिवलिंग के अंदर शिवलिंग की अकरतियां निकली वी है बहुती अलोकिक और बहुती सुन्दर शिवलिंग मा नरबदाजी से राप्त किया हुआ भगवान संकर का ऑरिजिनल आशुरुआत मिला हुआ जी यह देख लिजे यह शिवलिंग मित्रोब इस के लिए बहुत ही अच्छा शिवलिंग है जिया मंदिर में इनको इस्तापित कर सकते हो आप 10 इंची के शिवलिंग है इनको आप 6 भाय 6 के मंदिर में भी इस्तापित कर सकते हो और 8 भाय 8 के मंदिर में भी इनको इस्तापित कर सकते हो सात्यों क्या होता है कि सीवलिंग अगर आपके मंदिर की इसाब से सीवलिंग रखते हैं तो सीवलिंग और मंदिर का लूग बहुत अच्छा आता है यह नहीं कि मंदिर छोटा है और सिवलिंग बड़ा रग दिया या मंदिर बड़ा है और या सिवलिंग छोटा रग दिया सभी इसाब से उनको देखकर ही इस्तापित किया जाता है क्योंकि यह बार-बार का काम नहीं होता है यह तो इत्यास रचने वाली बात है कि मंदिर में जो एक बार सिवजी इस्तापित हो गए उसके अलावा किसी तरके से वह निकलेंगे नहीं वह अमर रहेंगे और अमर हो जाएंगे और यह बाद नर्वदेश वर सिवलिंग में आप देखोगे तो कई वर भी आप जहां पर देखोगे नर्वदेश वर सिवलिंग के कि यहीं विस्ज़ेशता है कि इनके उपर जितना जल्द चड़ाओं गया कि उतने ही इनके चमक बढ़ती जाती है जिया मित्रो करके हमारे इस नंबर पर संपर्ग करें मेरा कोंटेक्ट नंबर है एट फोर थिरी फाइब डबल फोर जीरो एट थिरी शेक्स हर हर महादेव घर घर महादेव ओम नमस्चिवाय सातियों